finally hamari goldfish ने bacche de diye Hain. देखो, मैं तुम्हें शुरू से बताता हूँ। मैंने अपनी ओरेंडा रेड कैप goldfish को अलग रखा था क्योंकि ये अंडे देने वाली थी और साथ में इसके मेल goldfish को भी रखा था क्योंकि उसके बिना अंडों में से बच्चे बाहर नहीं आते। और इस मछली ने तीन चार दिन से अंडे दे रखे थे, लेकिन उनमें से बच्चे बाहर नहीं निकल रहे थे। लेकिन आज सुबह मैंने देखा अंडों में से बच्चे बाहर आ गए और ये बच्चे बहुत ज्यादा छोटे हैं। इनको मैंने नेट से पकड़ने की कोशिश की, लेकिन नेट के अंदर जो छोटे छोटे होल होते हैं ना, ये उनमें से निकल जाते थे। तो फिर मैंने इस डब्बे से पकड़ा सारे बच्चों को। मैंने एक एक करके सारे बच्चों को अलग कर दिया। अब इनकी माँ को इनसे मिला देते हैं आखिरी बार, क्योंकि अब इन बच्चों को मैं अलग ही पालूंगा। ऐसा इसलिए अगर इनकी माँ के साथ मैंने पाला इन बच्चों को तो वो इन्हें खा जाएगी। अब इनकी माँ को इनसे अलग कर देते हैं, कभी वो आग बचते ही अपना काम दिखा दे। और ये बच्चे बहुत ज्यादा छोटे हैं, इतने छोटे हैं गप्पी के बच्चे भी इनको खा जाएंगे।